हेलो दोस्तों, DELHI POLICE भर्ती 2020 की वर्दी खतरे में है और आप लोगों के लिए खुशखबरी भी है। आप सबको खुद तय करना है कि आप लोगों को अपनी ज़िंदगी बनानी है बिगाड़नी है। और हाँ दोस्तों, ये आपका आखिरी मौका है। इस टॉपिक पर मैं आपकी ये वीडियो बना रहा हूँ, ये आपकी आखिरी वीडियो है, क्योंकि दोस्तों मैं नहीं चाहता कि आप लोग अपने लक्ष्य से भटक जाएं। ठीक है गाइज, अगर आपके मन में भी कुछ ऐसा चल रहा है कि सच, क्या सच में DELHI POLICE का एग्ज़ाम आपका कैंसिल हो गया है, क्या एग्ज़ाम में कोई घोटाला हुआ है, मैं एक मेहनती स्टूडेंट हूँ, मान लो कि मैं एक मेहनती स्टूडेंट हूँ, मैंने DELHI POLICE के लिए बहुत मेहनत की, क्या मेरी मेहनत बेकार तो नहीं जाने वाली? रिजल्ट कब आएगा, PHYSICAL डेट क्या होगी, एक सटीक एक्सपेक्टेड नई कट ऑफ क्या रहेगी, आंसर की के हिसाब से एक नई कट ऑफ क्या रहने वाली है, ताकि आप लोग तैयारी अच्छे से कर सको। क्या नॉर्मलाइजेशन से आपके नंबर बढ़ेंगे या घटेंगे? अगर आपके मन में भी कुछ ऐसा चल रहा है तो दोस्तों आप लोगों ने यूट्यूब की सबसे शानदार और जानदार वीडियो पे क्लिक कर दिया है। तो दोस्तों अगर आप लोग DELHI POLICE की तैयारी कर रहे हो तो दोस्तों ये वीडियो आपके लिए बेस्ट होने वाली है। ठीक है गाइस, आप सभी का स्वागत करता हूँ आपके अपने प्यारे चैनल एग्जामेटिक स्टडी पर, जो कि सभी गवर्नमेंट एग्जाम के ट्रिक के लिए जाना जाता है। तो दोस्तों जल्दी से वीडियो को लाइक कर दो, जल्दी से वीडियो को लाइक कर दो और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दो। आप लोगों से हाथ जोड़कर विनती करता हूँ, वीडियो को लाइक करके जाना और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा उन दोस्तों तक पहुँचाना जिनको दोस्तों प्रॉपर जानकारी नहीं मिल पा रही है किसी वजह से। इसमें मैं आपकी एक सटीक जानकारी लेके आया हूँ, जो बच्चे मेहनत कर रहे हैं उन्हीं के लिए वीडियो प्रॉपर होने वाली है गाइज। तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा हाथ जोड़कर विनती करता हूँ, ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों में फैला देंगे वीडियो को। ठीक है गाइज, और वीडियो को लाइक करके ज़रूर जाएंगे। मैं आपकी एक सटीक कट ऑफ भी बताऊंगा जो आंसर की के हिसाब से नई कट ऑफ होगी। ठीक है गाइज, मैं आपकी एक नई कट ऑफ के बारे में भी बताऊंगा। ठीक है दोस्तों, आज की वीडियो में एक बहुत बड़ा खतरा भी है गाइज और एक आपकी खुशखबरी भी है। जिस बच्चे ने यह वीडियो आखिरी तक देख लिया गाइज, जिस बच्चे ने यह वीडियो आखिरी तक देख लिया गाइज, तो दोस्तों उस लोगों उस बच्चे की ज़िंदगी यहाँ पर बदलने वाली है। ठीक है तो, तो दोस्तों पहले तो यार आप लोग मुझे बताओ कि आप लोगों की DELHI POLICE की नौकरी लेनी है या नहीं लेनी है आप लोगों को। तो गाइज सोच लो, लेनी है तो मेहनत कर लो, बाद में आप लोग पछताने वाले हो। और दोस्तों जिस बच्चे को DELHI POLICE की नौकरी लेनी है वह इस वीडियो को पूरा देख के जाए। जिसको DELHI POLICE की नौकरी नहीं लेनी तो दोस्तों वो जा सकता है, आप लोगों के लिए कोई दबाव नहीं है यहाँ पर। ठीक है गाइज, अगर आप लोग एक मेहनती स्टूडेंट है और आप लोगों को लगता है कि मेरा एग्ज़ाम रिटर्न क्लियर हो जाएगा, तो गाइज आप लोग इस वीडियो को पूरा देखना, आप लोगों के लिए बहुत बड़ी खुशखबरी है इस वीडियो में। तो दोस्तों आओ आपके उज्जवल भविष्य के बारे में बात कर लेते हैं गाइज। तो दोस्तों हम बात करेंगे DELHI POLICE कांस्टेबल के वो बच्चे जिन्होंने पेपर दिया, जो बच्चे पेपर नहीं दे पाए या किसी वजह से उनका पेपर खराब हो गया, ठीक है गाइस, तो हम बात करने वाले इस वीडियो में पूरा पूरा सटीक एनालिसिस यहाँ पर हम देखने वाले हैं। तो सभी बच्चों को वीडियो को आखिरी तक देखना है और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना है गाइस। बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो है दोस्तों, आप लोगों के कैरियर के लिए बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो है आज की, ठीक है गाइस। देख लेते हैं पूरा प्रोसेस क्या रहेगा गाइस। तो गाइस जानकारी देने से पहले अगर आप किसी भी गवर्नमेंट एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, आप लोगों को ट्रिक से पढ़ाई करनी है। ये चैनल का लाल कलर का बटन दबाकर चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे, बेल आइकन को ऑल कर लेंगे, ताकि delhi police की सभी गवर्नमेंट एग्जाम की पल पल अपडेट के लिए आप अपडेट रहो गाइस। ये चैनल आपके लिए बेस्ट होने वाला है, एग्जामेटिक स्टडी। तो गाइस देख लेते हैं आपके पेपर में क्या घोटाला हुआ, क्या बात हुई, ठीक है गाइस, पूरा प्रोसेस देख लेते हैं जल्दी से। तो दोस्तों जो delhi police के पेपर में आप लोग स्कैम की बात कर रहे हो, आप लोग ट्विटर कैंपेन की बात कर रहे हो, दोस्तों ये हर एग्जाम में होता है, ठीक है गाइस, ये तो आपका चलता रहता है, लेकिन आपका जो पेपर है गाइस वो आपका कैंसिल नहीं हो पाएगा, मैं गारंटी देता हूँ, ठीक है गाइस। अपने PHYSICAL की तैयारी में लग जाओ। मैं आपका कट ऑफ के बारे में भी बता रहा हूँ, पूरा एनालिसिस करके मैं बताऊँगा आपकी RESULT DATE क्या रहेगी, PHYSICAL DATE क्या रहेगी और आपका नॉर्मलाइजेशन कैसे होगा और आपकी एक्सपेक्टेड कट ऑफ क्या रहेगी। तो दोस्तों आपने भी देखा होगा लोगों ने सोशल मीडिया पर काफ़ी ट्वीट किए थे, कैंपेन चलाए थे, लेकिन दोस्तों इन सबसे कुछ नहीं हुआ। मैं आपको एक ऑफिशियल नोटिस दिखाने वाला हूं जो एसएससी ने भेजा है गाइस, ठीक है गाइस, क्योंकि दोस्तों जो रियलिटी है उतना तो हर एग्जाम में होता रहता है। आप लोग क्यों अपनी ज़िंदगी ख़राब कर रहे हो दोस्तों, आप लोगों के करियर का सवाल है गाइस। मैं नहीं चाहता आप लोगों को कोई प्रॉब्लम हो, बाद में आप लोगों के मम्मी पापा के जो सपने हैं उनमें कोई आँच आए, ठीक है गाइस। इन सबको रोकने का काम एसएससी का है, गवर्नमेंट का है, आप लोगों का नहीं है गाइस, ठीक है गाइस। आप लोग इन इन जो ये र्यूमर्स फैले हुए हैं गाइस, जो भी आपके र्यूमर्स फैले हुए हैं, इन पर आपको बिल्कुल भी ध्यान नहीं देना है। अब मैं आपको पूरी जानकारी दे रहा हूँ कि आपकी PHYSICAL DATE क्या रहेगी, RESULT DATE क्या रहेगी, नॉर्मलाइजेशन कैसे होगा, एक्सपेक्टेड कट ऑफ क्या रहेगी, और आपका पूरी जानकारी दूंगा कि आपकी एक्स सर्विस मैन है, जैसे कि आपके जो एक्स सर्विस मैन होते हैं उनकी कट ऑफ क्या रहेगी गाइस। वीडियो को जिस बच्चे ने पूरा देख लिया, आप लोगों की ज़िंदगी बदलने वाली है, ठीक है गाइस। तो दोस्तों हमारे कहने से कुछ नहीं हो पाएगा, टीचर ने आपको बहुत सपोर्ट किया और भी जो टीचर आपके अलग अलग प्लेटफॉर्म पे उन्होंने आपको सपोर्ट किया, बट दोस्तों किसी को कुछ नहीं कर पाए, क्योंकि दोस्तों ये काम गवर्नमेंट का, एसएससी का है, हम नहीं कर सकते दोस्तों इसमें कुछ भी। अगर पेपर में कोई आपका स्कैम हुआ है, हम हम इसमें कुछ नहीं कर सकते। इस चक्कर में मत रहना कि आपका paper cancel हो जाएगा। तो गाइज आपका paper cancel नहीं होगा, ठीक है गाइज। तो देख लेते हैं आपकी क्या क्या डेट रहने वाली है।
पहले हम नोटिस की बात कर लेते हैं जो एसएससी ने यहाँ पर नोटिस निकाला है गाइस। कल का नोटिस है गाइस, देख लेते हैं इसको भी। तो गाइस जो नोटिस है वो आपके सामने है। Government of India, staff selection commission, ministry of personnel, public grievance and conduct of examination. ठीक है गाइस, ये आपका नोटिस है गाइस, देख सकते हो ये ऑफिशियल नोटिस है आपका जो delhi police ने निकाला है। ठीक है गाइस, इसमें क्या लिखा हुआ है एक बार पढ़ लेते हैं। Constable executive male and female in Delhi police examination 2020। Dear student, प्रिय छात्रों, most importantly we are going to inform you regarding leakage of Delhi police, regarding leakage of Delhi police examination which was held in November and December. There is nothing like paper leak in this exam. आपके पेपर में कोई लीक नहीं था दोस्तों, आपका paper cancel नहीं होगा गाइज। आप लोगों की मेहनत बर्बाद चली जाएगी अगर आप लोगों ने physical की तैयारी को रोक दिया। It can also be a rumour, ये एक अफवाह भी हो सकती है guys. Don't waste your precious time, you should focus on your physical activity. ठीक है गाइज, देख रहे हो गाइज आप लोगों को कितनी प्रॉब्लम में आप लोग पड़ सकते हो। आपने पूरे साल भर मेहनत की, रात भर जग जग कर, और बाद में आप लोग अगर physical नहीं करोगे तो गाइज आपको दिक्कत होने वाली है। ठीक है गाइज, पूरी जानकारी मैंने आपको दे दी है यहाँ पर। ठीक है गाइज, आप देख सकते हो। आगे बढ़ लेते हैं। तो गाइज वीडियो को पूरा देखना है आप, आप लोगों के लिए एक मैं खुशखबरी भी बताने वाला हूँ। तो गाइज अगर आपके रिजल्ट की डेट की बात की जाए तो क्या रहने वाली है। अगर RESULT DATE की बात की जाए, लगभग आपके 20 जनवरी तक आपका रिजल्ट आ जाएगा। कब तक देख रहे हो गाइज, अब आपके पास में लगभग यहाँ पर 25, लगभग 25 दिन आपके लिए बचे हैं physical की। physical की तैयारी में गाइज लग जाइए, बाद में आप लोगों को प्रॉब्लम हो सकती है। और दोस्तों अगर बात की जाए यहाँ पर जो physical की डेट है वो लगभग आपको, तो गाइज ये तो आपकी रहेगी अब तक कि आपका जब तक रिजल्ट आएगा, ये तारीख तो किसकी रहेगी, आपके 25 दिन बचे हैं रिजल्ट आने के, आपके 25 दिन बचे हैं रिजल्ट आने के। ठीक है गाइज, ये तो आपके 25 दिन बचे रिजल्ट आने के। लेकिन अगर physical date की बात की जाए तो गाइज जो आपका physical होने वाला है वो कब होने वाला है, इसकी भी तारीख मैं आपको बता देता हूँ। तो गाइज 100% अगर मैं बात करूँ तो गाइज आपके फरवरी के लास्ट तक, यानी 20 से 25 फरवरी तक आपका physical स्टार्ट हो जाएगा, 20 से 25 फरवरी तक। ठीक है गाइज, आपके पास में यहाँ पर 25 20 यानी लगभग आपके पास में 50 दिन है गाइज। physical के लिए आपके पास 50 दिन है गाइज।
अगर आप इन 50 दिन में कुछ कर लेते हो तो गाइज डेफिनेटली आपके, आपके ऊपर एक वर्दी होगी delhi police की, और जिसका सपना आप कब से देख रहे हो गाइज। अगर आपको लगता है कि आप लोगों का सिलेक्शन होगा तो आप लोग मुझे कमेंट करके ज़रूर बताओगे कि आपके कितने नंबर बन रहे हैं गाइज। ठीक है गाइज, ये तो बात आपकी होगी RESULT DATE की, PHYSICAL DATE की। अब बात करते हैं कितने बच्चे आपके PHYSICAL के लिए जाने वाले हैं। तो गाइज 70,000 बच्चे आपके PHYSICAL के लिए जाने वाले हैं और इनमें से 10,000 निकाले जाएंगे PHYSICAL की तैयारी करने के बाद में, मतलब PHYSICAL test होने के बाद में 10,000 बच्चों को यहाँ पर लिया जाएगा। किसके लिए? डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए और मेडिकल के लिए। तो गाइज मैं तो ये चाहता हूँ कि आप लोग इन 10,000 में अपना टारगेट रखो, भगवान करे मेरे सारे बच्चे इसी में आ जाएं। ठीक है गाइज, सभी का सपना पूरा हो जाए, सभी बच्चे यहाँ पर 10,000 में आ जाएं। ठीक है गाइज, बढ़ लेते गाइज आगे। अब बात करेंगे नॉर्मलाइजेशन की और आपकी एक्सपेक्टेड कट ऑफ के बारे में। ठीक है गाइज, ये बात मैंने आपको बता दी है। तो गाइज कितने स्टूडेंट बोले मैंने यहाँ पर, लगभग आपके 10,000 बच्चे PHYSICAL टेस्ट पास होने के बाद में निकलेंगे, अगर आप लोग PHYSICAL टेस्ट में पॉजिटिव रहे। ठीक है गाइज, तो आप 10,000 बच्चों में आने का टारगेट रखो, आपका PHYSICAL होना चाहिए और आप लोग इन 10,000 में आ जाओ किसी तरह। ठीक है गाइज, आगे देख लेते हैं आपका नॉर्मलाइजेशन और आपका कट ऑफ को देख लेते हैं गाइज। ठीक है गाइज, वीडियो को अंत तक देखेंगे। जो बच्चे इस वीडियो को देख के जाएगा डेफिनेटली गाइज इस वीडियो में से आपको बहुत कुछ मिलने वाला है। और आप लोगों से हाथ जोड़कर विनती करता हूं, अगर आपको मेरी इन्फॉर्मेशन पसंद आए वीडियो को शेयर कर देना गाइज, क्योंकि गाइज मैं आपको देखने नहीं आने वाला, लेकिन आप लोगों के अंदर एक जो ईमानदारी है इस वीडियो के प्रति, तो गाइज वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर देना। अगर आप लोग अपने मम्मी पापा के सपनों से प्यार करते हो तो गाइज वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर देना और वीडियो को लाइक करके जरूर जाएंगे गाइज। अगर आप लोग अपनी वर्दी से प्यार करते हो, अगर आप देश से प्यार करते हो, वर्दी से प्यार करते हो, वीडियो को शेयर करना, लाइक करना और नीचे लाल कलर का बटन का चैनल को सब्सक्राइब कर लेना गाइज। ठीक है गाइज, आप देख लेते हैं। अब बारी आती है एक्सपेक्टेड कट ऑफ और नॉर्मलाइजेशन, ताकि आप लोग PHYSICAL की तैयारी में आपको कोई प्रॉब्लम ना हो गाइज। ठीक है गाइज, आप देख लेते हैं पूरी जानकारी। अगर बात की जाए यहाँ पर जनरल की, ठीक है गाइज, जनरल की बात की जाए और मेल की बात की जाए, पुरुष की, अगर आपके 60 से 65 नंबर बन रहे हैं तो गाइज आप लोग 100% PHYSICAL के लिए चले जाओ, लेट मत करो, फिर आपको दिक्कत हो जाएगी। और कुछ बच्चों की ये प्रॉब्लम है कि सर मेरे तो 55 नंबर बन रहे हैं जनरल वालों की। अगर आपके 55 नंबर बन रहे हैं तो आपका पेपर टफ था गाइज, इस वजह से आपको, आपके लिए भी खुशखबरी मैं बताने वाला हूं बाद में, आपका नॉर्मलाइजेशन 100% होगा।
ठीक है गाइज, आपको डरने की जरूरत नहीं है, वीडियो को पूरा देखना है। बात कर लेते हैं ई डब्ल्यू एस की। अगर आपके उनसठ से तिरसठ नंबर है तो आप लोग PHYSICAL के लिए चले जाओ। ओबीसी में हो उनसठ से तिरसठ, एससी में हो बावन से सत्तावन और एसटी में हो बावन से सत्तावन। अब बात कर लेते हैं पुरुष के एक्स सर्विस मैन की। अब बात कर लेते हैं पुरुष के एक्स सर्विस मैन की। अगर दोस्तों आप लोग एक्स सर्विस मैन हो, पहले तो आप लोगों को सलाम मेरा, आप लोगों को देश के प्रति इतना बलिदान, मतलब एक तरह से मेहनत करने के लिए आप लोगों को मेरी तरफ से सलाम। तो आपकी जो कट ऑफ रहेगी, तो जो आपकी कट ऑफ रहेगी वो रहेगी पैंतीस से लेके अड़तीस नंबर आप मान सकते हो। इतना अगर आप लोग कर लेते हो, पुरुष की बात कर रहा हूँ, एक्स सर्विस मैन के पुरुष की, तो आप लोग एक सेफ स्कोर में हो, आप लोग PHYSICAL की तैयारी शुरू कर दो गाइज। ठीक है, आगे बढ़ लेते हैं। अब बात करते हैं फीमेल की। अगर आप लोगों के पचपन से साठ नंबर बन रहे हैं तो आप लोग PHYSICAL के लिए चले जाओ। और अगर कुछ बच्चों के फीमेल में यहाँ पर पचास नंबर बन रहे होंगे जनरल में, अगर आप लोगों के पचास नंबर बन रहे हैं, आप लोगों को भी घबराने की ज़रूरत नहीं है। मैं आपको नॉर्मलाइजेशन का प्रोसेस बताऊंगा, वीडियो को पूरा देखना है गाइज। ठीक है, आगे बढ़ लेते हैं। अगर बात की जाए ई डब्ल्यू एस की महिला की, तो महिलाओं में बावन से सत्तावन, ओबीसी बावन से सत्तावन, एससी पैंतालीस से बावन, एसटी पैंतालीस से बावन। ठीक है गाइज, इतना प्रोसेस मैंने आपको बता दिया। अब बात कर लेते हैं एक्स सर्विस मैन के महिलाओं की। अगर आप लोगों के नंबर तीस से पैंतीस नंबर बन रहे हैं तो आप लोग PHYSICAL के लिए चले जाओ, ये आपका सेफ स्कोर रहेगा, ये आपका एक सेफ स्कोर रहने वाला है। ठीक है गाइज, अब बात कर लेते हैं नॉर्मलाइजेशन की। ठीक है गाइज, भगवान करे आप उन दस हज़ार में आ जाओ, आप लोगों का सिलेक्शन हो जाए। गाइज वीडियो पसंद आए लाइक करके जरूर जाना, क्योंकि दोस्तों बहुत मेहनत लगती है वीडियो बनाने में। ठीक है गाइज, आगे बढ़ लेते हैं, देख लेते हैं आपका नॉर्मलाइजेशन कैसे होगा, मैं आपको बता देता हूं। तो गाइज अब बात कर लेते हैं नॉर्मलाइजेशन कैसे होगा। अगर बात की जाए, एक बच्चा है जिसके पचास नंबर आए, एक बच्चा है जिसके पचपन आए, एक बच्चा है जो साठ नंबर लेके आया। ये बच्चा भी आपका जनरल का है, ये बच्चा भी जनरल का, ये भी जनरल का। तो दोस्तों मैं एक जनरल का क्राइटेरिया लेकर चलूँगा, यहाँ पर जो नॉर्मलाइजेशन होगा वो जनरल के हिसाब से मैं आपको बताने वाला हूँ। आप लोगों को बहुत अच्छा लगेगा जब आप इस वीडियो को पूरा देख लोगे। तो गाइस जो यहाँ पर ये बच्चा है, मान के चलो इसकी शिफ्ट बहुत हार्ड I, इसके में जो मैथ था वो आपका बहुत ज़्यादा टफ आ गया और जो आपकी रीजनिंग थी वो भी बहुत ज़्यादा टफ आ गई।
तो गाइस इसके यहाँ, यहाँ पर 10 से 12 नंबर बढ़ जाएंगे, क्योंकि दोस्तों अगर आपकी शिफ्ट हार्ड आएगी तो दोस्तों उसका आपको फ़ायदा मिलेगा। यहाँ पर आपके लगभग 62 तक नंबर पहुँच जाएंगे, और जो कि जनरल का क्राइटेरिया मैंने बताया था 60 से 65 नंबर। तो गाइस अगर आपके इतने नंबर है, आपको घबराना नहीं है, आप लोगों को फिजिकल में लग जाना है। एक बच्चा है जिसका ना तो ज़्यादा हार्ड आया ना ज़्यादा आसान आया, मतलब उसके में हार्ड भी क्वेश्चन थे आसान भी थे, उसके 55 नंबर यहाँ पर आ रहे हैं। तो गाइस आप लोगों के यहाँ पर 7 तक नंबर बढ़ सकते हैं, आप लोगों के 62 से 63 नंबर यहाँ पर बन जाएंगे, जिसका पेपर थोड़ा आसान भी था और हार्ड भी था। एक बच्चा जिसका पेपर इजी था, इसको भी थोड़ा फ़ायदा मिलेगा, इसका यहाँ पर 1 से 2 नंबर बढ़ सकता है गाइस। जिसका पेपर आसान आया था इसके भी यहाँ पर 61 से 62 नंबर हो जाएंगे। तो गाइस ये तरीका आपका नॉर्मलाइजेशन का रहने वाला है, आपको घबराना नहीं है। देखो गाइस जिसके नंबर 50 से कम है जनरल में, तो गाइस देखो उसका तो मैं भी कुछ नहीं कर पाऊंगा, उन लोगों को वेट करना है ऑफिशियल कट ऑफ का। ये मैंने आपको जनरल आइडिया बता दिया है नॉर्मलाइजेशन कैसे होगा और आपका एक एक्सपेक्टेड कट ऑफ क्या रहेगा गाइस। ठीक है गाइस, आप लोग मुझे कमेंट करके बताओगे कि आपके नंबर कितने बन रहे हैं, आपका नाम क्या है, आप कौन से राज्य से बिलोंग करते हो, आपकी कितनी हाइट है, ठीक है गाइस, और आप कौन सी कैटेगरी से हो। ये 5 चीज़ें आप मेरे को कमेंट करके बताएंगे, मैं आपको बताऊंगा कि आपको फिजिकल की तैयारी करनी है या नहीं करनी है गाइस। ठीक है गाइस, ये तरीका मैंने आपको बता दिया गाइस। I hope दोस्तों ये चीज़ आपको पसंद आए। तो दोस्तों वीडियो को लाइक करके जरूर जाना। भगवान करे आपके सारे सपने सच हो, आपके मम्मी पापा के सपने सच हो। गाइस आगे बढ़ लेते हैं अब। तो गाइज मैं तो यही दुआ करूंगा आप लोगों का सिलेक्शन हो जाए अच्छे से। मैं भगवान से दुआ करूंगा आप लोग प्यारे बच्चों का सबका सिलेक्शन हो जाए, सबकी ड्रीम फुलफिल हो जाए। और गाइज डेफिनेटली आप लोग delhi police में सेलेक्ट हो जाओगे। बस आप लोग अपना PHYSICAL मत छोड़ना, अपना हार्ड वर्क मत छोड़ना। ये हमारा चैनल है एग्जामेटिक स्टडी, सभी गवर्नमेंट एग्जाम के ट्रिक के लिए। और दोस्तों जिस बच्चे को भी अपनी वर्दी से प्यार है, जिस बच्चे को भी अपनी वर्दी से प्यार है, तो गाइज़ वो इस वीडियो को लाइक करके जाए, चैनल का लाल कलर का बटन दबाकर चैनल को सब्सक्राइब करके जरूर जाए गाइज़, और वीडियो को अपने दोस्तों में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर देगा गाइज़, अगर आप लोग अपनी वर्दी से प्यार करते हो गाइज़। ठीक है गाइज़, बढ़ लेते गाइज़ आगे। अगर आप किसी भी गवर्नमेंट एग्जाम की तैयारी कर रहे हो गाइज़ और आपको गणित और रीजनिंग को ट्रिक से पढ़ाई करनी है, ये चैनल का लाल कलर का बटन दबाकर चैनल को सब्सक्राइब करके जरूर जाएंगे और बेल आइकन को ऑन कर लेंगे ताकि delhi police की या सभी गवर्नमेंट एग्जाम की पल पल अपडेट आपको टाइम टू टाइम मिलता रहे। तो दोस्तों इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद, थैंक यू सो मच। मिलते हैं अगली वीडियो में और delhi police के पेपर के लिए आपको गुड लक। जो भी आपका फाइनल कट ऑफ रहेगा, जो भी आपका फाइनल सिलेक्शन होगा, फाइनल मेरिट होगी। तो गाइस इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद, थैंक यू सो मच। मिलते हैं अगली वीडियो में, अगले सभी पेपर के लिए आपको गुड लक।